Welcome friends to our YouTube channel Kavita study Adda. Students, जानिए अपने प्रदेश के मध्य प्रदेश की पार्ट टू में हम देखेंगे मध्य प्रदेश के खनिज संसाधन। दोस्तों, खनिज वे पदार्थ होते हैं जो पृथ्वी की भूपर्पटी अर्थात ऊपरी सतह पर पाए जाते हैं। इनमें धातु किसी न किसी रूप में निहित होती है। अयस्क वे होते हैं जिनसे धातुएँ आसानी से एवं लाभदायक तरीके से निष्कर्षित की जा सकती हैं, अर्थात धातुओं का संशोधन आसानी से किया जा सकता है। तो इस प्रकार से यदि हम देखें तो सभी अयस्क खनिज होते हैं, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होते। केवल वे ही खनिज अयस्क होते हैं जिनसे धातुएँ आसानी से और लाभदायक तरीके से निष्कर्षित की जा सकती हैं। मध्य प्रदेश में प्रचुर मात्रा में खनिज भंडार उपलब्ध हैं। यहाँ लगभग 20 प्रकार के प्रमुख खनिजों का उत्खनन हो रहा है। मध्य प्रदेश में खनिजों का वितरण विशिष्ट शैल समूहों द्वारा निर्धारित किया जाता है। मध्य प्रदेश में शैल समूहों का असमान वितरण है, इसलिए मध्य प्रदेश में खनिजों का वितरण भी असमान है। मध्य प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिजों की सूची: ग्रेफाइट बैतूल में पाया जाता है, सूरमा एंटीमनी जबलपुर में मिलता है, एस्बेस्टॉस झाबुआ में मिलता है। कोयला सिंगरौली, शहडोल, छिंदवाड़ा, बैतूल में प्राप्त होता है। हीरा हिनौता पन्ना में प्राप्त होता है। बाक्साइट मंडला, जबलपुर, रीवा, सतना, अनूपपुर, सीधी में मिलता है। तांबा मलाजखंड, बालाघाट, सलीमाबाद, कटनी, सागर में मिलता है और जो मलाजखंड का तांबा होता है वो सर्वोत्कृष्ट होता है। लोह अयस्क जबलपुर, विदिशा, मंडला, बालाघाट में प्राप्त होते हैं। चूना पत्थर जबलपुर, मंदसौर, सतना, कटनी में मिलता है। मैंगनीज बालाघाट, छिंदवाड़ा, झाबुआ, खरगोन में प्राप्त होता है। डोलेमाइट बालाघाट, छिंदवाड़ा, जबलपुर, खरगोन में मिलता है। पायराइट टीकमगढ़, देवास, धार में मिलता है। स्लेट मंदसौर, घिया पत्थर, टैल्क भेड़ाघाट, जबलपुर, झाबुआ, नरसिंहपुर में प्राप्त होता है। संगमरमर जबलपुर, ग्वालियर, बैतूल, झाबुआ में प्राप्त होता है। डायस्पर छतरपुर, टीकमगढ़, शिवपुरी, जबलपुर में प्राप्त होता है। गेरू सतना, पन्ना, ग्वालियर, जबलपुर में प्राप्त होता है। रॉक फास्फेट झाबुआ, छतरपुर, सागर में मिलता है। ग्रेनाइट पन्ना, छतरपुर, सागर, दतिया में मिलता है। चीनी मिट्टी रीवा, ग्वालियर में मिलती है। कोरंडम पिपराव, परकोटा, सीधी में मिलता है। कैल्साइट बड़वानी में मिलता है।
यूरेनियम शहडोल में मिलता है, सोना बालाघाट से प्राप्त होता है, टॉल्क जबलपुर से मिलता है, जिप्सम शहडोल सतना मुरैना से प्राप्त होता है, फ्लोराइड जबलपुर से मिलता है। खनिज भंडार के परिप्रेक्ष्य में मध्य प्रदेश का भारत में स्थान। हीरा उत्पादन में मध्य प्रदेश का भारत में एकाधिकार है। डायस्पार पायरोफिलेट ताम्र अयस्क के उत्पादन में मध्य प्रदेश को भारत में प्रथम स्थान प्राप्त है। रॉक फास्फेट मैंगनीज के उत्पादन में द्वितीय स्थान व कोयला उत्पादन में राष्ट्रीय स्तर पर मध्य प्रदेश का चतुर्थ स्थान है। मध्य प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिजों का विवरण। लौह अयस्क लौह अयस्क की दृष्टि से मध्य प्रदेश संपन्न राज्य नहीं है, परंतु ग्वालियर, जबलपुर और खंडवा आदि में लौह अयस्क के निक्षेप पाए जाते हैं। जबलपुर के उत्तर पूर्वी भाग में बिजावर सीरीज में हेमेटाइट अयस्क के संचय हैं। इसमें अगरिया, सिरोली, कलवारा पहाड़ियाँ क्षेत्र में इसके निक्षेप प्रमुख हैं। कोयला मध्य प्रदेश में कोयले का संचय निचली गोंडवाना शैल समूह में पाया जाता है। भारतीय भूगर्भीय सर्वेक्षण विभाग का अनुमान 2009 के अनुसार मध्य प्रदेश में कोयले का भंडार दो हज़ार अंठानवे करोड़ टन है। इस दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ तथा पश्चिम बंगाल के बाद पांचवा स्थान है। मैंगनीज मैंगनीज उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में महत्वपूर्ण स्थान है। मैंगनीज के भंडार आर्कियन काल की चट्टानों में पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में मैंगनीज भंडार बालाघाट एवं छिंदवाड़ा जिले में पाया जाता है। बाक्साइट बाक्साइट दक्कन ट्रेप के ऊंचे पठारों में पाया जाता है। यह एल्यूमीनियम धातु का अयस्क है। डिंडोरी, मंडला मध्य प्रदेश राज्य की मुख्य बाक्साइट उत्पादक जिले हैं। मध्य प्रदेश में तांबे का अनुमानित भंडार दो सौ पंचानवे मिलियन टन है। मलाजखंड क्षेत्र का तांबा उत्तम कोटि का है। मलाजखंड बालाघाट जिले में स्थित है। चूना पत्थर प्रदेश के विभिन्न भागों में चूना पत्थर के प्रचुर भंडार हैं। चूना पत्थर रसायन, धात्विक उद्योगों तथा निर्माण कार्यों का मूल पदार्थ है। चूना पत्थर जबलपुर, मंदसौर, कटनी, सतना आदि स्थानों से प्राप्त होता है।
डोलोमाइट, मध्य प्रदेश में डोलोमाइट का कुल भंडार 103.5 करोड़ टन अनुमानित है। राज्य में डोलोमाइट के भंडार बालाघाट, नरसिंहपुर, छतरपुर, सागर, मंडला, कटनी, सिंगरौली, देवास, झाबुआ, सिवनी ज़िले में हैं। हीरा, प्रदेश में पन्ना जिला हीरे के उत्पादन में प्रमुख है। यहाँ हीरे का क्षेत्र 90 किलोमीटर लंबी और 15 किलोमीटर चौड़ी पट्टी में फैला है। पन्ना के निकट मझगांव क्षेत्र में स्थित किम्बरलाइट पाइप्स से ही प्रमुख रूप से हीरे का उत्पादन होता है। चीनी मिट्टी, इसका प्रयोग कागज़ उद्योग, रबर उद्योग, वस्त्र उद्योग, बर्तन बनाने एवं ताप से संबंधित उद्योगों में किया जाता है। प्रदेश में चीनी मिट्टी का अनुमानित भंडार एक सौ बहत्तर लाख टन का है। चीनी मिट्टी प्रदेश में मुख्य रूप से जबलपुर में पाई जाती है। फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ये आपकी तैयारी के लिए मददगार भी सिद्ध होगा। तो यदि ये आपको पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।